UGC NET के लिए जो स्टूडेंट बिल्कुल सीरियस है वो इस वीडियो को देखें, जो नहीं सीरियस है तो इस वीडियो को मत देखें। कल संडे है, कल हॉलीडे है, तो कल हमारा कोई भी वीडियो नहीं आएगा। आप तक तब तब तक हमारी प्रीवियस वीडियो को की प्रैक्टिस ही करें। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल STUDY BHARAT में। मेरा नाम है अमन वोहरा। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके सामने लेके आए हैं अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ टीचिंग। इसमें मेरिट्स और डीमेरिट भी करेंगे। तो कल हम लेके आए थे मेमोरी लेवल ऑफ टीचिंग, आज हम इसका दूसरा लेक्चर लेके आए हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक ज़रूरी मैं बात बताना चाहता हूँ कि अगर वीडियो देखते समय कोई आप कोई वीडियो के ऊपर कोई ऐड आती है तो इस ऐड को पूरा देखें, क्योंकि उस ऐड से जो इनकम होगी पेपर टू जल्दी जल्दी से स्टार्ट कर पाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आपके लिए एक और ज़रूरी सूचना, जो स्टूडेंट हिंदी मीडियम वाले हैं उनके लिए हम एक तोहफ़ा लेके आए हैं। तो हम पेपर वन हिंदी मीडियम में भी स्टार्ट करने वाले हैं। तो ये मंडे से हमारे लेक्चर अपलोड होने शुरू हो जाएंगे हिंदी मीडियम के लिए। तो अब हिंदी मीडियम वालों को कोई भी चिंता की ज़रूरत नहीं है, तो हम हिंदी में भी लेक्चर डालना स्टार्ट करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, एक और बात है आपके लिए, हम paper two UGC NET का इकोनॉमिक्स का भी स्टार्ट करने वाले हैं, पर उसको स्टार्ट करने से पहले हम इकोनॉमिक्स के प्रैक्टिस सेट आपसे डिस्कस करेंगे, जिसमें हम प्रैक्टिस एमसीक्यूज हमने जो बनाए हैं आपके सामने वो डिस्कस, डिस्कस करेंगे कि ताकि आपको इकोनॉमिक्स के लेवल का पता चल पाए। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि इकोनॉमिक्स का पेपर स्टार्ट होने से पहले हम आपके सामने इस मंथ में प्रैक्टिस एमसीक्यूज ही करेंगे। ठीक है, तो चलिए, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि आने वाली हमारी हर वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल पाए। अगर वीडियो को नोटिफिकेशन नहीं मिल पाती तो आप टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर में जाकर। फिर आप डाउनलोड करने के बाद आप टेलीग्राम खोल ऐप को खोल के वहाँ पे सर्च बार में जाकर टाइप कीजिए STUDY Bharat, वहाँ वहाँ पे आपको लोगो दिखाई देगा। वहाँ पे जाकर आपको ज्वाइन करने हैं ताकि हम जो दिन में दो वीडियो डालते हैं आप उन दोनों वीडियो का डायरेक्ट लिंक हम वहाँ पे टेलीग्राम ऐप पे शेयर करेंगे। आपको वीडियो ढूंढने में दिक्कत नहीं होगी, आपको टेलीग्राम पे हमारा चैनल ज्वाइन करना है। तो फ्रेंड्स, आप हमारा स्टडी मटेरियल भी खरीद सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। तो इसकी कीमत है बारह सौ नौ सौ पचास स्टडी मटेरियल की कीमत है। ये फोटो सेट की कॉस्ट है, तो ढाई सौ रुपये कुरियर चार्ज, आपको घर बैठे कुरियर मिल जाएगा। अगर आप लिखना चाहते हो तो आप लिख के फ्री में नोट्स बना सकते हैं। अगर आपके पास नोट्स बनाने का टाइम नहीं है तो आप हमसे नोट्स को परचेज़ भी कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हमारा नोट्स है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही अवेलेबल है। आपको फुली अपडेटेड और कंप्लीट मटेरियल मिलेगा। तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पे, हमारा व्हाट्सएप नंबर है, तो आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम फ्रेंड्स आज शुरू करेंगे लेवल ऑफ टीचिंग का अगला पार्ट, अंडरस्टैंडिंग लेवल का। ठीक है फ्रेंड्स, तो कल मैंने आपको memory of, memory level of teaching बताया था, अब हम बताएंगे कि अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ टीचिंग। तो फ्रेंड्स कल, अ, जब मैंने मेमोरी लेवल पढ़ाया था तो वहाँ पे, अ, जो मेमोरी लेवल था वो गिवन बाय है हर्बर्ट। हर्बर्ट ने ये मेमोरी लेवल ऑफ टीचिंग दिया था, मुझसे मॉरिसन लिखा हो गया था, तो आप प्लीज़ उसको चेक कर लीजिए, एक उसको करेक्ट कर लीजिए एक बार। तो मेमोरी लेवल दिया था हर्बर्ट ने, ठीक है, तो उसको करेक्शन कर लेना आप एक बार। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जैसे आपने ये बताया कि ये हर्बर्ट ने दिया, क्योंकि ऐसे इससे पता चलता है कि आप इसको पढ़ते हो, आप सीरियस हो इस स्टडी के पीछे, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अंडरस्टैंडिंग लेवल। ठीक है, इसमें भी आपको मैं मेरिट्स और डीमेरिट बताऊंगा। ठीक है, एक बात और फ्रेंड्स, आपको अगर ये लेक्चर आप हमारे जो हम जो फ्री में कोचिंग दे रहे हैं पेपर वन की, आप ये मत समझिए हम आपको थोड़ा सा कराएंगे, हम आपको पूरा का पूरा पेपर सारा ही करवाएंगे। आपको कहीं पे भी कोई भी नोट्स, कोई भी बुक, कोई भी कोचिंग ज्वाइन करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, ना ही नोट्स, ना ही बुक, ना ही कोचिंग ज्वाइन करने की ज़रूरत है। हमारा लेक्चर देखते रहिए, आपका नेट जे आर एफ, ठीक है, आराम से हो जाएगा। हम आपको इतने अच्छे लेवल की तैयारी करवाएंगे। अप्रैल दो हज़ार उन्नीस तक हमारा syllabus हम ख़त्म कर देंगे। ठीक है, कोशिश पूरी है हम ख़त्म कर दें, तो बाकी जो दो महीने बचेंगे, ठीक है, तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, इसकी आपको अच्छे से प्रैक्टिस कराएंगे। आपको कहीं पे भी कोई भी कोचिंग लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप अपने फ्रेंड्स को, दोस्तों को, सबको, रिश्तेदारों को, सबको बताइए, हम आपको फ्री में कोचिंग देंगे। ठीक है, आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है हम हमसे, आप हमसे पूछ सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं। <clears throat> देखिए फ्रेंड्स, कल हमने मेमोरी लेवल पढ़ा था, वो तो हो गया था याद करने के लिए, ठीक है, उसका मतलब था याद करना, तो उसमें फैक्ट देखते थे हम। आज है अंडरस्टैंडिंग। आप ये देखिए कि अंडरस्टैंडिंग, ठीक है, अंडरस्टैंडिंग का सिंपल सा मतलब होता है समझना, ठीक है, समझना, इसे कहते हैं थॉटफुल टीचिंग। ठीक है, अंडरस्टैंडिंग कहते हैं ना कि अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। अंडरस्टैंडिंग क्या है? समझना, यानी कि आपको को जो कोई चीज़ समझा रहा है उसको आप अंडरस्टैंड कीजिए। ठीक है, तो कहने का मतलब यह है कि जो हमने चीज़ याद कर चुके हैं मेमोरी लेवल पे, अब उसको समझने की ज़रूरत है। ठीक है, जैसे हमने कल एग्जांपल दी थी कि bharat आज़ाद हुआ था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, तो वो हमारा था मेमोरी लेवल, यानी कि याद करने का कि कब आज़ाद हुआ था। अब अंडरस्टैंडिंग में आता है कि bharat आज़ाद मतलब कि जो हुआ था वो क्यों हुआ था, तो हम पढ़ेंगे ना कि अंग्रेज़ों का राज था, इतने समय से राज था, ठीक है, तो इसलिए कर कर के यहाँ पे हमें आज़ादी मिली, वो क्या अंडरस्टैंडिंग हो गया। मेमोरी लेवल में हमने पढ़ा कि आज़ादी मिल गई, ठीक है, वो तो फैक्ट हो गया। अंडरस्टैंडिंग में हो गया कि हमको ये ठीक है, अंडरस्टैंडिंग में हो गया है कैसे कैसे मिला, प्रोसेस कैसे हुआ, हमने इसको समझ लिया, हम किसी को आगे एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। ठीक है, तो अंडरस्टैंडिंग में क्या होगा कि in the field of education and psychology, यानी कि एजुकेशन की, यानी कि शिक्षा के क्षेत्र में तथा साइकोलॉजी मनोविज्ञान के क्षेत्र में अंडरस्टैंडिंग का मीनिंग क्या होता है, नीचे लिखा है देखिए, seeing the total use of fact, इसमें सभी के सभी फैक्ट का इस्तेमाल किया जाता है। सीइंग रिलेशनशिप, यानी कि जो चीज़ आपसे स-, आप आपस में चीज़ों का क्या संबंध है वो देखा जाता है। यानी कि अंडरस्टैंडिंग में क्या देखा जाता है, अगर हम एजुकेशन या साइकोलॉजी की बात करें तो अंडरस्टैंडिंग में क्या देखा जाता है, अंडरस्टैंडिंग में जो क्या क्या फैक्ट यूज़ हुए हैं उसको देखा जाता है, साथ में चीज़ों का आपस में रिलेशनशिप संबंध देखा जाता है। ठीक है, तब ये समझ पाएँगे ना कि कोई चीज़ कैसे, हमें कोई बता दे कि यार ये चीज़ ऐसे आएगी, जैसे हम, हमें कोई बताए कि दो और दो चार होते हैं, हम देखेंगे ना कि दो और दो को इसमें प्लस किया है। ठीक है, अगर हमें वो बता दे कि दो माइनस दो चार होता है, ये हम तो नहीं मानेंगे, क्योंकि हमें अंडरस्टैंडिंग आ चुकी है कि दो और दो को प्लस करेंगे तभी ही चार आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये होता है अंडरस्टैंडिंग लेवल, यानी कि फैक्ट देखोगे और साथ में रिलेशनशिप देखोगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए ये तो होगी इसकी definition. The teaching at the understanding level is of higher quality than one at memory level, यानी कि टीचिंग में जो अंडरस्टैंडिंग लेवल है, ठीक है, वो एक हायर क्वालिटी है, किसमें से, मेमोरी लेवल से। यानी कि मेमोरी लेवल में आप सिर्फ, सिर्फ चीज़ों को याद ही करते हो, समझते बिल्कुल नहीं हो। ठीक है, आपको सिर्फ फैक्ट याद होते हैं, पर जो अंडरस्टैंडिंग का लेवल आता है टीचिंग के अंदर, वो एक आपको हायर क्वालिटी प्रदान करता है। हायर क्वालिटी मतलब कि आपको चीज़ समझ में आती है, आप किसी को चीज़ समझा सकते हो। ठीक है, जैसे मैं भी कोशिश करता हूँ आपकी चीज़ समझाने की, क्या पता आपको समझ आती है या नहीं आती है, ये तो मेरे को नहीं पता, पर फिर भी आपको जब मैं चीज़ समझा रहा हूँ तो वो हो गया अंडरस्टैंडिंग लेवल। ठीक है, तो it is more useful and thoughtful from the point of view of mental capability, यानी कि कह रहे हैं कि ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है और बहुत ज़्यादा थॉटफुल है। थॉटफुल होता है सोचने के लिए, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, थॉटफुल है, किसके पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, यानी कि हम जो अपने दिमाग से सोचते हैं, हम अपनी मेंटल कैपेबिलिटी से, योग्यता से, दिमागी शक्ति से हम जो सोचते हैं, ये इसके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है और थॉटफुल है। ठीक है, <clears throat> नेक्स्ट आ गया memory plus permanence insight. Insight permanence का मतलब होता है अंतर्दृष्टि। यानी कि देखिए सबसे पहली बात ये होती है कि आप देखिए कि जो मेमोरी लेवल है उसमें हम याद करते हैं ना, उसमें हमारी मेमोरी आती है। इसमें मेमोरी के साथ साथ क्या आता है, इसमें परमियंस और इनसाइट भी आता है, यानी कि इसमें अंतर्दृष्टि भी आती है। अंतर्दृष्टि मतलब कि हम चीज़ों को आसानी से समझते हैं। मेमोरी भी जो हमने चीज़ याद कर ली, याद करने के बाद हम क्या करते हैं, उसको अपने दिमाग से सोचने की कोशिश भी करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसके हैं जो ऑब्जेक्टिव टाइप।
फ्रेंड्स, इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में एक मैं इसमें चीज़ लिखनी भूल गया। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन तो इसमें आते ही हैं, साथ में इसमें ऐसे टाइप क्वेश्चन भी आते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप मतलब मेमोरी लेवल, यानी कि हमने जो याद किया है, जैसे ही हमारे सामने एक क्वेश्चन आते हैं, चार ऑप्शन आते हैं ना सामने, ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछ लेते हैं कि बताइए ये कब हुआ था, हमें चारों में से ढूंढना पड़ता है ना ऑप्शन में से ये कौन सी चीज़ सही है, वो हमारा हो गया मेमोरी लेवल। ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप भी आएगी एज वेल एज इसमें ऐसे टाइप क्वेश्चन भी आएंगे, यानी कि जिसको हम लिख सकते हैं, यानी कि अंडरस्टैंड कर सकते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप का मतलब हो गया हमारा मेमोरी लेवल, ऐसे टाइप का मतलब हो गया अंडरस्टैंडिंग लेवल, यानी कि जो हमें एक क्वेश्चन बाई चांस पूछ ले, उसके चार ऑप्शन पूछ ले, हम उसका आंसर दे देते हैं, वो मेमोरी लेवल में हो गया। अभी हम बताएं कि, कि इसको एलेबोरेट करके दिखाइए, जो आपने आंसर दिया है क्या आप इसको एक्सप्लेन कर एक्सप्लेन कर सकते हो क्या, ठीक है। इसमें यानी कि ऐसे टाइप क्वेश्चन भी आएंगे, यानी कि इसमें ऑब्जेक्टिव और साथ में ऐसे टाइप क्वेश्चन भी आते हैं अंडरस्टैंडिंग लेवल में। ठीक है, यानी कि आपने चीज़ को कितना समझा है। ये दिया था मॉरिसन ने, गिवन बाय मॉरिसन। ठीक है, मेमोरी लेवल जो हमने कल किया था वो दिया था हर्बर्ट ने, ये दिया है मॉरिसन ने। Merits of understanding level of teaching, इसके मेरिट्स क्या है, फ़ायदे क्या है। देखिए, at this level of teaching students to make use of their thinking ability. इस लेवल में क्या होता है कि स्टूडेंट्स में, स्टूडेंट को क्या होती है, उनमें थिंकिंग एबिलिटी यानी कि सोचने की शक्ति आती है। आप ये देखिए कि आपको कोई दे, अ, कह दे कि बताइए इसका क्या आंसर क्या आएगा, आप सोचोगे ना किसने क्या पूछा है, मैं क्या आंसर दूँ, कैसे हूँ। आप देखिए कि आप अगर, अगर आप जैसे हमने, अ, स्कूल में एग्ज़ाम दिए, कॉलेज में एग्ज़ाम दिए हैं, वहाँ पे लिखना होता था ना कि एक क्वेश्चन जो ऐसे टाइप क्वेश्चन आते थे, हमें उसका आंसर सोच के लिखना पड़ता था। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि अंडरस्टैंडिंग लेवल में क्या होगा, हमें सोचने की शक्ति आती है, हम इसमें अपना दिमाग का इस्तेमाल करते हैं कि हमें इस क्वेश्चन का आंसर कैसे होना चाहिए। ठीक है, knowledge acquired at this level form the basis of the reflective of teaching. कह रहे कि इसमें जो नॉलेज आती है, knowledge acquired at this level form on the basis, इसमें देखिए कि जो रिफ्लेक्टिव लेवल ऑफ टीचिंग है इसमें नॉलेज एक्वायर होती है, यानी कि आपकी नॉलेज जो है वो उसका लेवल वो बढ़ता है, नॉलेज इसमें आपको, अ, ज्ञान की शक्ति आती है। ठीक है, आप में कितना ज्ञान है आप इसमें ये तय करते हो। Here the teacher presents subject matter before the students in an organise and sequential form, यानी कि टीचर इसमें जो सब्जेक्ट है, जो चीज़ पढ़ानी होती है, ठीक है, वो स्टूडेंट को पढ़ाने से पहले वो सभी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करता है और सिक्वेंशियल फॉर्म में देता है। ठीक है, यानी कि टीचर ने स्टूडेंट को कुछ भी पढ़ाना हो, सब्जेक्ट पढ़ाना हो, तो वह पहले इसको ऑर्गेनाइज करेगा सब्जेक्ट को कि मैं कौन से पार्ट से क्या पूछूं, फिर सिक्वेंशियल फॉर्म आता है। ठीक है, जैसे आपने देखा ना कि पहले कॉलेज स्कूल में जब हम एग्ज़ाम देते हैं हम, वहाँ पे लिखा होता है पहले दो दो नंबर के क्वेश्चन आते थे, फिर बाद में चार चार नंबर के, फिर बाद में पंद्रह पंद्रह नंबर के, वो क्या होगा, सिक्वेंशियल ऑर्डर साथ में ऑर्गेनाइज। ठीक है, the new knowledge acquired is related to The previous acquired knowledge. इसमें जो हमें नई नॉलेज मिलती है वो प्रीवियसली एक्वायर्ड नॉलेज ही होती है। आप ये देखिए कि सिंपल सी बात है, जो बच्चे प्लस वन प्लस टू कर चुके हैं, इलेवन ट्वेल्थ कर चुके हैं, जब वो अपने ग्रेजुएशन लेवल में जाते हैं तो उनको प्लस वन प्लस टू का सब्जेक्ट ही इलेबोरेट करके बताया जाता है, यानी कि जो आपने न्यू नॉलेज ले रहे हो वो आपका प्रीवियस नॉलेज के साथ ही जुड़ा हुआ है। Here the students do not learn by rote, यानी कि यहाँ से स्टूडेंट जो है वो रूट से नहीं सीखता। Here the learn by understanding the fact and information and their use and purpose. Rote का मतलब होता है बिल्कुल बेसिक लेवल से, यहाँ से वो नहीं सीख सीखता, क्योंकि रूट का हम कहाँ से सीखते हैं, मेमोरी लेवल से। तो यहाँ से हम यानी कि वो तो हमने रूट तो सीख लिया मेमोरी लेवल से, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम अंडरस्टैंडिंग करते हैं किसको, फैक्ट एंड इन्फॉर्मेशन को लेके। यानी कि रूट का इस्तेमाल तो हमने कर लिया नॉलेज में, ओ सॉरी मेमोरी लेवल में, रूट का इस्तेमाल वहाँ पे हो गया। यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम फैक्ट्स एंड इन्फॉर्मेशन को अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तो ये तो हो गए इसके मेरिट्स, डीमेरिट्स हो गई अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ टीचिंग के। Teaching at this level is teaching as student centre. इसमें जो टीचिंग होती है वो टीचिंग एज स्टूडेंट सेंटर्ड ही होती है, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन आ सकता है कि बताइए कि जो अंडरस्टैंडिंग लेवल है उसमें क्या होता है, ये teaching and student centre level ही होता है, ठीक है। ये बोथ होता है दोनों, टीचर एंड स्टूडेंट। जो हमने कल मेमोरी लेवल किया था वो टीचर सेंटर लेवल था, आज का जो लेवल है ये teacher and student level level ही होता है, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कि ये कौन सा लेवल है, teaching and student centre level है, teacher and student level. This is there is no interaction between the teacher and the student at this level. इसमें कोई भी इंटरेक्शन नहीं हो पाता टीचर एंड स्टूडेंट के बीच में, क्योंकि स्टूडेंट को देखिए कि कोई कोई भी चीज़ पढ़ता है तो उसको खुद से समझना पड़ता है। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तभी वो टीचर से पूछता है, नहीं तो वो उसको खुद ही समझना पड़ता है। इसमें कोई भी इंटरेक्शन नहीं होती। इंटरेक्शन किसमें होती है, मेमोरी लेवल में, जब टीचर आपसे क्वेश्चन पूछेगा, बताएगा, ठीक है। तो इसमें आपको खुद से ही सीखना पड़ता है। तो फ्रेंड्स हमने कल किया था मेमोरी लेवल, आज हमने किया अंडरस्टैंडिंग लेवल, तो हम करेंगे कल रिफ्लेक्टिव लेवल। फ्रेंड्स आपको मैं ये इकट्ठे भी करवा सकता था एक ही जगह में, एक ही लेक्चर में, पर देखिए कि स्टूडेंट जो जब लेक्चर लंबा हो जाते हैं वो तो सुनते ही नहीं है, ठीक है, वो देखते नहीं है, हार्डली पाँच या सात मिनट या दस मिनट का सुनते हैं, वो सुनते नहीं है, ठीक है। इसलिए मैं इसको लेवल को आपको थोड़ा थोड़ा करके बता रहा हूँ कि ताकि आपको अच्छे से हो भी जाए, तो आप वीडियो को पूरा भी देखें। आप प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, ठीक है, वीडियो को पूरा देखें, इससे आपको अच्छे से हो जाएगा। आप ये देखिए कि अगर आप किसी जगह कोचिंग ज्वाइन करते हो या कहीं भी जाते हो तब भी आपको 45 मिनट की या वन आवर की क्लास तो लेनी पड़ती है, आपको वहाँ पे भी बैठना पड़ता ही है ना। तो आप ये मत समझिए ये वीडियो ही है, आप ये देखिए कि आपको कुछ सीखने को मिल रहा है, ठीक है। तो आप अपना बस टाइम निकाल के इस वीडियो को देखिए और अच्छे से पूरा वीडियो को देखिए, साथ साथ में नोट्स बनाते जाइए, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम आपको पूरा का पूरा ही, मैं आपको फिर बता दूं, पूरा का पूरा ही पेपर कराएंगे। आपको कहीं पे भी कोई भी बुक्स, कोई भी चीज़ लेने की ज़रूरत नहीं, कोई भी कोचिंग लेने की ज़रूरत नहीं, आप हमारे साथ जुड़े रहिए, ठीक है। आपको यहाँ पे कोचिंग अच्छे से मिल जाएगी।
आपको कोई भी बुक मत लीजिए, आप आप हमारे नोट्स बनाते रहिए साथ साथ, ठीक है। तो हम ये बिल्कुल हमने फ्री में कोचिंग स्टार्ट किया, आप अपने दोस्तों को भी बताइए ताकि वो भी फ़ायदा उठा सके, ठीक है। हम इसके एम सी क्यूज़ भी करेंगे साथ में, ज़रूर करेंगे, तो आप हमारे साथ चैनल के साथ बने रहिए। आपको करना कुछ नहीं, आपको डेली हमारी दोनों वीडियो देखनी है, मॉर्निंग और इवनिंग सेशन की, ठीक है। तो इसलिए तो चलिए फ्रेंड्स, बातें बहुत हो गई, आपको बोरिंग से लगना लग गया अब तो। आई चल ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में। आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। तो चलिए मिलते हैं कल अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय Hind, thanks for watching. I hope आपको ये आज का लेक्चर पसंद आया होगा। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो के ऊपर कोई भी ऐड आता है तो उसको प्लीज़ पूरा देखिए।